हलो फ्रेंट्स स्वागत है आपका इस चैनल पर जिसका नाह में इंग्लिस एडवांटिज उस तो इस वीडियो में आपको इंग्लिस की वोकेबलरी बताऊंगा बैंक पियो के लिए एंडिये के लिए सीडियेस के लिए और के लिए बहुत हुआ इंटिन्स में आपके लिए इंपयूफ्मेंट में रीडिन्स में ईंपयूर्ट कॉटिछ उस्तिम criminal का शुकी है तो इसलिए इन वर्ट को मैं आपको बताऊंगा और बहुत डिटेयर में बताऊंगा और इसमें मैंने इसमें हम किसी भी वर्ड को इमेजन करेंगे पहले विजुलाइज करेंगे और फिर उसको लिंक करेंगे एक पिक्चर बनाएंगे उस पिक्चर को इसको लिंक करेंगे तो इस तरह से ये वर्ड आपको हमेशा के लिए याद हो जाएंगे और किसी भी कॉम्पीशन में आप ज ऩुकंसब्ट का है forty कि शुझ से रीशा के लिन को सकते Фजक लीडें सेना हमेशा की लिए यात कर सकते हैं तो यह ही एक अच्छा टरीका होता है वो है one day को याद करने का तो इस टीटोरियल की मदद से इस टीटोरियल को जब आप पूरा देख लेंगे तो आप 350 के आसपस कमसे का वर्ट हमेशा के लिए सीख जाएंगे और कॉम्प्टिशन में इंग्लिजिस का पेपर निकालना आपके लिए बहुत आशान हो जाएगा मैं तो चलिए शुरू करते हैं कि फस्ट बर्ड देखते हैं फर्सट बर्ड क्या है इस एक ब्यूट पिलेताय है वाइन की बंड़ पिलेता है तो वह अनकिलियर रहेगा मतले इसको याद करने का तरीका है देखिये बोकल को आप बोटल से जोड़िए और यदि आप बोटल वाइन की बोटल पी लेता है तो वो अन्किलियर रहेंगा मतलब अन्किलियर रहेंगे तो इसलिए एक्यू वोकल का मतलब हुआ अन्किलियर अब देखिए इसके रिलिटेड मीनिंग क्या है वेग हुआ इन दोनों लेंगा ची नहीं सकते हैं अन्किलियर अन्किलियर इवेषिफ वर्ड टैक्स सकते है टैक्स neolिजन आतेउं न्किलियर Baptist इंदानों का मतलब है ईमक्या मतलब आपन देखिए ओचे से webinars lecture Прèces उंक्यान हो रहाव एक श्याटेर्सम्ट एंदमदय की है है टेक्स एवेजन मतलब टेक्स की चोरी उसके लिए यह वेसिव वर्ड ही होता है तो मतलब वह किलियर नहीं है और शिफ्टी वर्ड आप यूज कर सकते हैं तो कितने सारे देखिए वर्ड है एक्यूवकल का मतलब होगा वेग एंबीग्वस अंकिलियर एंबीवलेंट अंक किलिए अपिर नेक्स वर्ड लिक्ते हैं देखिए यूभी कुटस बहुत इंपरटेंट वाड बहुत एक्जाम से में बेंकिंग एक्जाम संगी वर आ चुका है यूवी कुटस का मतलब क्या है जो चीज हर जगे प्रेजेंट है सम्झिंग डेट इस प्रेजेंट आई पील से फिर दीज को सब्सक्राइब करने बिया देखेंगे। लुश्यू की देखेंगे। मारूती स्रीजी कि आपको सब्सक्राइब करने दिखेंगे। तो इसलिए Omnipresent का मतलब हुआ जो हर जगर प्रजेंट है तो इसमें तीन वर्ड है जो भगवान से संब्द देता है Omnipresent जो हर जगर प्रजेंट है Omnipotent, Potent मतलब सक्ति जैसे होमेपेथी में Potency की दवाईया देते हैं ज्यादा Potency की कम Potency की तोbi Potency का मतलब होता है शक्ति तो Omnipotent हो जाएगा सम्सक्ति मान Urban present हो जाएगगा हर जगर प्रजेंट होमेथी और Omnip сид pac Evet का मतलब साइंस करें सींत के मतलब है साइंस साइंस तो cn. का साइनस तो only cm का मतलब हो जाएगा सर्म सकती मान, cm तो इसको आप जोड लीजिए cm से, सबसे 10 प्रेजय को जाएगा सार्म सकती मान, तो इसतरे से ubiquitous का हुआ, जो हर जगे present है, तो इसका intonim क्या हो जाएगा, इसका intonim होगा scarce yaw rare जो हर जगे नहीं है तो चलिए नेक्स वर्ड देखते हैं नेक्स वर्ड देखिए प्रॉक्सी मिटी प्रॉक्सी मिटी इसमें कोई चीज मिट रही है प्रॉक्सी मिटी मतलब कोई चीज मिट रही है तो जब दूरिया मिट जाती है तो आप नजदी का जाते हैं तो प्रॉक्सी मिटी मतल दोनों का ही मतलब है नेर नेस तो इस तरह से दोनों में भी अरही है इस तैस तरह से एक अश्य बन रहे है तो अपना के लख सकते हैं और इसका एंटियम होता जाए एक दो गुड मुड घाइद में रिमोटनेस या डिस्टेंस इस तरह से इन वर्ड को आप एंट्रोनिम में भी याद कर सकते हैं और रिदिंग कॉम्प्रियेंशन में भी बहुत काम में आएंगे यह वर्ड और नेक्ट वर्ड देखिए सदिस्टिक कि शैडिस्टिक का मतलब इसमें लिखा हुआ है एग्रेसिव ब्रूटल कुवल इस तरह के वर्ड से से इस्टिक का मतलब एक इसको याद कैसे रहेंगे देखिए जो सेड और इस्टिक जो अपनी इस्टिक से दूसरे लोगों को सेड कर देता है यह कॉल सैडिस्टिक मतलब क्रूल, बीसियस का मतलब है दुरगुणी, बहुत इंपर्टेंट वड है विस्यस, विस्यस का मतलब है दुरगुणी, इसको आप ऐसे आद रख सकते हैं कि इसके निर विश्वरा हुआ है, उसको हम बोलेगे विश्यस, तो यह हो गया इसका, इसके सेनोनेम्स हो गए, एंट सब्सक्राइब आप इस तरह से याद रखिए जो अपनी इस्तिक से से रोगों को यह अगरे से ब्रूटर और क्रूवल इसके सवीश सोंगे और बिस्टीज हो सकता है इसका और एंटोने होगा इसका पीसफुल या फ्रेंज next word देखते है next word एक कुछ phobia के word भी बहुत आते है exams में phobia और files related words आते हैं देखिए phobia का मतलब होता है किसी चीज का डर जो phobia word है यह phobia word है इसका मतलब होता है किसी चीज का डर और file मतलब होता है किसी चीज का लव या किसी चीज का attraction तो इको phobia का मतलब होता है fear of height लेकिसको आप याद कैसे लखेंगे अब देखिये क्या दिया हुआ है क्रो माने क्या होता है तो इसको हम बोलेंगे एक्रोफोबिया तो इसका मतलब हो जाएगा फीर ओफ हाइट ठीक है इस तरह से आप एक्रोफोबिया को याद रख सकते और बैसे आप याद करेंगे तो बैसे आपको याद नहीं होगा बिबिबिबिबिबिबिबिबिबिबिबिबिबिबिबिबिबिबिबिबिबिबिबिबिबिबिबिबिबिबिबिबिबिबिबिबिबिबिबिबिबिबिबिबिबिबिबिबिबिबिबिबिबिबिबिबिबिबिबिबिबिबिबिबिबिबिबिबिबिबिबिबिबि निजए उसको बोलते है और छोड़ा जाते हैं कुद्धिया जाओनों चुरसकते हैं की लिए बिर ऑन कुद्धिया कि आप पिंगसा के लिए याद कर सकते हैं में लिए है होमोफोबिया होमो तो सिंपल सा मतलब है होमो जैसे हीमोगलोबन होता है हीमोगलोबन होता है हीमोगलोबन होता है तो इसको आप आराम से आस रख सकते हैं फीर ओफ ब्लड हीमोफोबिया हो गया आपका फीर ओफ ब्लड मोनोफोबिया मोनो मतलब क्या होता है इंगलिस में एक होता है, बाए मतलब दो, ट्राय मतलब तीन, ओक्ता मतलब एट, इस तरह से, तो मोनोफोबिया का मतलब होगा, फीर ओब बिइंग अलोन, इबिन वेन स्लीपिंग और इटिंग, जब आप स्लीपिंग कर रहे हैं, इस समय भी आपको लग रहा है, आपकेले पन से आपको डर्न लग रहा है, तो इस इस और मोनोफोबिया, अब देखिए, नेक्स वर्ड है, आपका साइनोफोबिया, साइनो, होता है, फीर ओफ डॉक्स, लेकिन इसको आप याद कैसे लखेंगे, देखिए, जो डॉक्स की नाक होती है, वो थोड़ी सी, उसके जो नॉस्ट्रिल्स होते हैं, वो अलग तरीके के होते हैं, अलग से दिखाई देते हैं, तो एक पहचान बना सकते हैं, कि साइनो का मतलब है, नोज और नोज को आप डॉक्स से रिलेट कर सकते हैं, तो इसलिए साइनो फीबिया होगा, आपका फीर ओफ डॉक्स, जीनो फोबिया, देखिए, जीनो फोबिया का मतलब होता है, फीर ओफ अन्नोन और फीरिंग एनिधिंग और अनिवन देटीज इस एड़िया है, जैसे हम मेथ में X की वेलु लेते हैं, या X ray का ड्यान सकते हैं, जैसे ज Pure X, तो इसका नाम इस नाम इसका डाल कर दो X रह दिया, तो X का मतलब है कि बीई जीनो फोबिया कोई प्सकी होगा, चीज तो जीनो फोबिया का मतलब ओड़ होगा, आपका दिनोफ और फॉरन यह हो गया आपका जीनो फोबिया नेक्स वर्ड देखिए प्रोकेस्टिनेट बहुत इंपर्टेंट वर्ड है कि बेंकिंग एक्जाम में यह आ चुका है प्रोकेस्टिनेट तो इसमें आप नेट का मतलब होता है लेट और लेट का मतलब डिले नेट को अच्छ देर मतलब के लिए किसी चीज को अपने ताल दिया वन यबंद स Plautौ पोस्ट का मतलब हमेशा से होता है बाद में, यह जो पोस्ट है, इसका मतलब होता है बाद में, पोस्ट पॉन, तो मतलब बाद में करेंगे उस काम को, इसके कुछ वर्ड और है, सुनोनिम है, हैंग फायर है, डिफर है, और डेली है, यह भी वर्ड है, डिफर का मतलब बहुत कर सकते हैं नेक्स बड़ देख़ी ओफ रॉफ सक्यों कि शाष प्राइब्स कर रहा है वह उनसर्टेंड होगा उसका कोई मतलब गारंटी न्योगी कि आपका यावलाज होगा के नहीं तो क्यों आलवेस अनसर्टेंड तो आप्सक्योर का मतलब वह उनकिलियर यांसर्टेंड ठीक है आप इस तरह से याद कर सकते हैं तो obscure का मतलब unclear हुआ, obscurity noun हो जाएगा इसका, अब देखिए incomprehensible, जिसको आप comprehend नहीं कर सकते, जिसको आप समझ नहीं सकते, that is called incomprehensible, vague का मतलब भी uncertain होता है, यह जो vague है, vague का मतलब uncertain होता है, unclear, ambiguous मैंने पहले बताया था, uncertain होता है, doubtful, अब murky देखिए, murky एक word है, जो pictures के लिए उज़ता है, murky का मतलब कोई picture धुंदली देख रही है, clear नहीं देख रही है, उसके लिए उज़ता है murky, unintelligible, यह भी एक incomprehensible, unintelligible, यह दौना similar word है, hazy, यह भी picture के लिए उज़ता है, hazy, unclear picture, uncertain, तो देखिए कितने सारे words है, uncertain, hazy, unintelligible, आपका murky, doubtful, ambiguous, मतलब unclear, या doubtful, unclear, vague, incomprehensible, इस तरह से यह सारे word, यह सारे synonym से किस word के, obscure मतलब के, obscure मतलब जिसमें clarity नहीं है, जो unclear है, और इसका intonim क्या होगा, इसका intonim होगा, आपका clear, तो obscure का intonim होगा, clear, इस तरह से आप इसको हमिशा के लिए याद कर सकते, next word देखिए, she's less, cease less, cease का मतलब होता है, रोकना, आपने theater बगरा में कभी गया होंगे, तो देखा होगा आपने, cease fire के नाम से एक instrument लगा हुआ रहता है, cease fire, cease का मतलब, cease का मतलब, रोकना, fire का मतलब, आग, आग को रोकने वाला यंत, उसको बोलते हैं cease fire, ठीक है, तो cease में हम less लगा देगे, मतलब वो चीज रुक नहीं रही है, cease less, मतलब जो चीज रुक नहीं रही है, रुक नहीं रही है, मतलब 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 रुक नहीं रही है, बहुत चीज सीज नहीं हो रही है, continuous नहीं चल रही है, तो इस तरह से आप इसको, एक है इसका unending, एक है इसका continuous, और एक बहुत important वर्ड है इसका interminable, interminable, interminable मतलब interval के लिए मना कर रहे हैं, इंटरवल जो थेटर में, टॉकीज में interval होता है, उसके लिए मना कर रहे हैं, जब इंटरवल नहीं होगा तो कोई चीज continuous लेगी, तो interminable का मतलब हुआ continuous, ठीक है, इस तरह से आप इसको याद कर सकते हैं, interminable मतलब continuous, interminable means continuous, और antonym क्या हुआ, जो चीज टेंपुरेरी होगी, temporary, transitory, intermittent, देखिए बहुत सारे वर्ड मैंने इसमें आपको पताएं, intermittent, intermittent मतलब रुक कर, ephemeral होता है, transient होता है, और short-lived होता है, तो बहुत सारे वर्ड हैं यह, temporary है, transitory है, intermittent, intermittent मतलब जो बार-बार मिट रहा है, बार-बार बन रहा है, मतलब रुक कर, ephemeral मतलब जो momentary है, ephemeral short-lived है, और transient, तो इस तरह से आप इन वर्ड को याद कर सकते हैं, कभी cket करेंगे नी सिजस्लेस मतर्ब कंट्री तो चलिए नेके डिकते हैं युटोपि युटोपिया shift 1 उच्पएगा मतलब ए रामराज्य यह एफ़सहिं आइडियग हए फियखे हैं तो यूटोपिया तो आपको अपना राम राज मिल जागा एक आइडियल कंडिशन होती है और इसका अपोजेट होता है डिस्टोपिया यहां पर सारी चीजें बिगडी हुई हैं सिरिजेंस को की फैसिलिटीज नहीं बिल ले हैं कोई जॉब अपोर्टीज नहीं है उसको हम बोलते हैं डिस्ट आइडियल सिचुएशन नेक्स देखिए पॉस्टुमसली यह कुछ बेंकिंग एक्जाम से मैं आ चुका इसलिए मैंने लिया इसको पॉस्टुमसली मैंने आपको बताया था कि पोस्ट का क्या मतलब होता है बाद में पोस्ट मतलब कोई चीज बाद में हो रही है तो पॉस तो इसको आप गन से याद रख सकते हैं इसमें गन आ रहा है गन बड़ी होती है रिवॉल्वर या पिस्टिल छोटी होती है तो इसलिए गन मतलब बड़ा तो जाइगंटिक मतलब बहुत बड़ा यूज इनॉर्मस एक्स्ट्रीमी लार्ज मैसिव और देखिए इसमें भी इसमें भी गन वर्ट आ रहा है वहीं देखिए गन वर्ट आ रहा है तो गर्गेंटन का मतलब भी भ्रट बड़ा बड़ा खुलोसल बहुत कॉमन वर्ट है को यूज इडर्मस एक्स्तिमी लार्ज मैसिव गर्गेंटन चॉलोसल अवर्साइज वस्ट और अन्टनिम का क्या मतलब होता है चोटा या स्मॉल और जाइगंटिक का मतलब होता है बड़ा इस तरह से इन वर्ट को याद कर सकते हैं रस्तिक देखिये रस्तिक का मतलब क्या है रस जो रस पीता है रस मतलब जो गन्य का रस पीता है गाउं का अध्मी सेर का आद्मी क्या पीता है औरंज का यह पीट वगरर पेड़ करकान पहां पहां प्टेटी जादा होती है है इसके लिए एक वरड है कि मतलब रोरल पुण्ट्री पास टोरल छाहां पत्री वहुट्रन पहां प्तिय। प्ट्रोंड़ होती है प्युक्स आटा नкимиρέ auf आपके उगए रस्ट्क के शूनिम होगा या सारे वर्ड और रोरल का की विज मतलब होता है या परti कि उपज passion एक राउरा एक लेक्ष थीया और लिए अर्वन्वे गया यह अनकैनी टेलेंट आफ किर्केट, सुचिना एस रहारे सेपून, में सच्छिक वहजिया है यह जिरम के आगेसगर अ किर्केट में। नहीं है नहीं है नहीं हम रहारे सेपून मस्टेरियस कुछिछ दिया हुआ है ब्रेकेट में। और जो चीज़ इस्टेंज नहीं है वो कैसी होगी वो ही नॉर्मल तो इसलिए इसका इंट्रियम होगा नॉर्मल तो इस तरह से इन वर्ट्स को आप याद कर सकते हैं अंप तीज़ को दिता ᶉम्ल नी अक्षें यादे बर फेंच की का मतलब फिर को उसानिए ऐसों में घ्रनेख कलगा तो ऑम तीज़ इसे multitude, multitude का मतलब होता है crowd, crowd का एक वर्ड और है thong, ठीक है, इस तरह से बोलते है, innumerable, numerous, countless, zillion, ये एक नया वर्ड है, zillion, tillion, million, उससे बना हुआ है ये, तो जिलियन का भी हम यूज करते हैं बहुत सारे के लिए, और अन्टर निम क्या होगा इसका, sum या if you, कुछ, दोनका ही मतलब है कुछ, तो इस तरह से umpteen means कही सारे, या multiple, या multitude का मतलब क्या होता है, भीर, तो इस तरह से आप इन वर्ड को या आद कर सकते हैं, next देखिए, concise, यह भी बहुत important word है, concise का मतलब है, जिसका size कम है, या नहीं जो छोटा है, अब छोटे के लिए क्या word करेंगे, brief, ब्रेविटी, short, to the point, succinct, crisp, टर्स, पिथी, लेकॉनिक, कल्टेल, और average, कितने सारे वर्ड हैं देखिए, सारे ही important word है, कुछ वर्ड की आप association बना सकते हैं, जैसे brief, एक होता है brief case, और एक होता है suit case, brief के समय सा छोटा होता है, suit case समय सा बड़ा होता है, तो brief का मतलब क्या हु मतलब आपने सक करके उसका juice निकाल लिया है, mainment चीज को निकाल लिया है आपने, succinct, brief है वो, crisp, mainment चीज आपने निकाल लिया है, ters, इन words को आप ऐसे जाद रख सकते हैं कि देखिए, crisp, ters, और पिथी, इन तीनों का ही मतलब है, short, laconic, laconic मतलब कोई चीज उसमें lack कर रही है तो laconic का मतलब कोई चीज उसमें lack कर रही है, तो laconic का मतलब होगा, छोटा, curtails, curtails मतलब इसको चोटा कर दिया गया है, तो इसको हो गया, curtail, इसको ऐसे याद रख सकते हैं, average, इसमें bridge word आ रहा है, ठीक है, bridge word आ रहा है, तो bridge का मतलब क्या होता है, pull बना दिया, यदि आप आपको जाना पड़ेगा, और pull पार करके जाएंगे, तो छोटे से आप जा सकते हैं, तो average का मतलब होगा, curtailed version या चोटा version, ठीक है, तो इस तरह से इन words को आप याद रख सकते हैं, concise, concise एक dictionary भी आती है, जोगी छोटी dictionary होती है, फुल dictionary होती होती है, चोटी dictionary होती है, तो concise क crisp, ters, pithy, laconic, curtail, और average, ये ये words आप यूज कर सकते हैं, एंटरिम क्या होंगे इसके, एंटरिम होंगे, lengthy, detailed, extended, और comprehensive, तो इस तरह से ये word आप सारे यूज कर सकते हैं, concise, next word दे दिए, extirpate, extirpate का मतलब क्या है, remove, तो इसको आप क्या से याज रखेंगे, extirpate का मतलब ए रखेंगे, extirpate का मतलब हुआ हुआ होगा, root-out, जड का मतलब है, बहार नेकाल दिया, root-out, तो root-out का मतलब होता है, उन्मूलन के लिए, ये की इसी बीमारी को आपने जड के खतम कर दिया, that is called root-out, अप root, same word, देखें ये बी इन इंस वर्ट का भी same मतलब है, ये जो 7 वर obliterate annihilate and deracinate इन वर्ड को याद करने के सब चछा तरीका है सभी में आकरी में इसमें एट आ रहा है eradicate decimate eliminate obliterate annihilate और deracinate इन सभी का मतलब है remove करना या हटाना जैसे eliminate का मतलब है छटनी करना eradicate का मतलब उल्मूलन करना किसी बीमारी का obliterate remove बिलता है annihilate annihilate मतलब हिला दिया किसी बिल्लिंग को आपने हिला दिया तो वह destroy हो जाए तो annihilate completely destroy और इससे मिलता है जलता है वर्ड है आपका exterminate इसमें भी ATE आ रहा है आखर भी exterminate मतलब extra को आपने हटा दिया destroy और इससे मिलता है जलता है एक्सपंज एक्सपंज का मतलब ही होता है remove इसको भी आप अच्छी ता से याद कर लीजिए एक्सपंज और stamp out इस ता पांट का मतलब remove और किसी को remove नहीं कर रहे है तो या तो establish कर रहे है या उसको add कर रहे है तो इसका एंटरिम होगा add तो इस तरह से इन वर्ट को अच्छी ता से आप याद कर सकते हैं next वर्ड एक्सपीडाइट एक्सपीडाइट का मतलब है इस पीड़ करना किसी काम को घती देना देखिए आप यदि अच्छी डाईट लेते हैं xp डाईट एक्सपीडाइट अगरे याप अच्छी डाईट लेते तो आप express की घती से काम करने लगेंगी यानि आप में इस पीडाएट तो मतलब है speed up hurry up accelerate तो जानते ही होगे आप बाइक में accelerator होता है जो गाड़ी को speed देता है accelerate facilitate आसण बनाना further तेजी देना cut the rate tap यह क्या है क्वाज़े रेट टेप होता है जो the government department वाज फायल होती है उनके चानो तरह एक लाल रंगा फीता लागा रहता है उसको हम बोलते है रेट्टि तो यह कहता है कि वहाँ पर कामS होता है कली जोब में काम नहीं करने कहते जिनरल ओपी यह है लुगों की कि वहाँ पर डिले होता है तो उसको हम बोलते हैं LAL F. साहीया रेट्टेपिजम से काममें तो the case Rate Tape को आप कच कर देंगे monsieur ने कि आप स्पीड आजाएगी तो इस तरह से इसका ये मत्लब शुन म्चपीड डाइट गा के आपमें وسक 15 आजाएंगी हाँ नेक्स बर्ड देखिए कि एंटो फ्ट एंटो नेम इसके हो गें इंपीड q& a Retired sis कि जिसके वह हैं एंटो नेम होल्ड हिंडर हैंपर जिसारे से यह सुआरे आसे जिए बहुत इंप्रटन वर्ड है इंपीड से एक वर्ड बनता इंपैडिमेंटपैडिमेंट का मतलब होताए रुक वर्ट इसको आप याद कैसे र खेंगे इसको याद रखेंगे कि अगी करके इसको आप याद रखेंगे कि किअ मैं जण है तो आप व्यमोज प्रक्रों को रोक्त कर सकते हैं एक इसको चीज कर रहा हैं तो इस तरह से आप याद रखा रहे हैं अपने पारी इनका दमाग बहुत तेजे धीमे चलता है उनको हम बोलते हैं mentally retarded children, तो इस तरह से retired का मतलब पीछे धकेलना या गति धीमी करना इसको बोल सकते हैं, seize का तो मैंने आपको बताया ही था, seize का मैंने बताया था, rokना होता है seize का मतलब hold, hinder, hamper, तो यह सारे वर्ड मिलतो जलते वर्ड है, hinder is the antonym of help, help का मतलब इसको assist करना है, hinder का मतलब रोकना, और देखिए, मैंने याँ पर दिये, impede का impediment बन जायागा, noun, और hinder का hindrance बन जायागा, यह equivalent word है, तो इनको भी आप याद का सकते है, impede का impediment, impediment मतलब आपने pad लगा लिया, pad लगा लिया, मतलब आप रुकावड बन गया किसी चीज की, तो इसलिए आप impediment word का use कर सकते हैं, इस तरह से in word का आप याद कर सकते हैं, next word देखिए, rampant, देखिए rampant का मतलब होता है, something that is widespread, something that is present everywhere, something that is extensive, something that is uncontrolled, ठीक है, जो सब जगा फै रहेंगे, देखिए, rampant होता है computer में, और computer की पहुच कहा है, सब जगे फैला हुआ है computer, तो rampant का मतलब है, कि widespread कोई चीज सब जगे फैली हुई है, rampant, यहाँ पर rampant में है, वहाँ पर computer है, computer सब जगे है, इस तरह से आप इसको याद कर सकते है, unbiddled, unbiddled का मतलब क्या है, un unbiddled, देखिए, bidled जो होता है, वो घोडे की लगाम को बोलते है, bidled, जिसमें bidled नहीं है, यादि unbiddled है, जो, मतलब वो uncontrolled है, इसी तरह से unchecked, uncontrolled, raising एक्दम उफनता हुआ, उसको बोलेंगे, uncontrolled, तो इसके enter name क्या हो जाएंगे, जो रुका हुआ है, एक जगे जो रुका checked, controlled, restrained, moderate, limited, और bottle up, किसी को आप बंद कर देंगे, तो रुका है, और इसी तरह से मिलता है, pent up, pent up emotions मतलब दबे हुए emotions, तो कितने सारे बढ़ें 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 बढ़ेंगे, इसको आप हमेशा के लिए आप याद कर सकते हैं, चलिए, next word देखिए, reticent, बहुत important word है, क reticent, reticent, reticent को आप sent से याद कर सकते हैं, sent मतलब English में क्या होता है, sadhu sant, और sadhu sant का nature कैसा होता है, वो reserve होते हैं, बहुत, बोलते नहीं है, quiet होते हैं, restrained होते हैं, तो इस तरह से आप reticent, मतलब reserve, quiet, या restraint, इस तरह से आप याद रसकते हैं, taciturn, taciturn इसके लिए बहुत important word है taciturn, quiet, बहुत important word है, taciturn, unforthcoming, जो सामने नहीं आ रहा, जो reserve nature का है, सामने नहीं आ रहा, बोल ले रहा, उसको हम बोलेंगे, unforthcoming, uncommunicative, मिलता जोलता word है, और एंटरिम क्या होगा इसका, talkative, locusus, sorry, और gerulous, ये बहुत important word है, locusus, लोक का मतलब होता है, बोल ला मिसा, तो लोक talkative का मतलब हो जाएगा, talkative और gerulous का मतलब ही है, talkative, ये दोनों वर्ट काई एक्जाओ में आ चुके है, बोल इंप्रेंट वर्ट से, next word देखी, evacuate, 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 में कुवा एक सब्दार है, कुवा, कुवा मतलब, कुवा खाली पढ़ा है, इसका मतलब ये है, evacuate मतलब कुवा खाली पढ़ा है, तो evacuate का मतलब होता है, खाली कराना, जैसे कहीं पर सिटी बगरा में बाड बगरा जाती है, तो गवर्मेंट और सेरी आपको evacuate करा लेती है, खाली करा लेती है, तो इसका होगा, empty, vacate, send away, remove, withdraw, और abandon, त्यागना, और एंटरिम क्या हो जाएगा, occupy, घेर लेना, enter, और remain, वहीं पर बने रहना, तो इस तरह से इन वर्ट को आप, evacuate का मतलब हो जाएगा, vacate, empty, इस तरह से आप याद कर सकते है, next word, rescue, rescue का मतलब होता है, जैसे rescue operations चल रहे है, वहाँ पर, बाड आई हुई है, rescue operations चल रहे है, मतलब बचावकार चल रहा है, इस तरह से आप याद एज दे दिया आपने उसको, तो salvage का मतलब होगा, save करना, liberate, free कर दिया आपने, release, छोड़ दिया, set free, इस तरह से, अब देखिए इसका एंटोनियम क्या होगा, इसका इंटोनियम होगा, abandon, abandon का मतलब आपने कोई विक्ती मुसीबत में है, लेकिन आपने उसको बचाया नही छोड़ दिया उसके हालत पहुत, इसको बोलेंगी, abandon, तो इसलिए, rescue का एंटोनियम होगा, abandon, या endangered, खत्रे में डाल दिया आपने उसको, तो इस तरह से इन वर्ट को याद कर सकते है, salvage से एक मिलता बड़ दिया, savage, लेकिन savage का मतलब होता है, निर्दई, cruel या जंगली, तो भी आप अच्छी तरह से आद कर लीजे, salvage का मतलब है, savage का मतलब है, जंगली या क्रूवल, next word बर्वल, बर्वल के दो वर्ड है, एक तो बर्वल का मतलब है, pertaining to words, सब्दों से सम्मंदित, और यह इसका word है, spoken, तो इसके equivalent होंगे, spoken, oral, unwritten, जो written नहीं है और और इससे equivalent word है, बर्वोस का मतलब है, जिसमें भूस सारे words का użyा है, बार्वोस यानी बर्वर्डी और इससे मिलते है एक बर्वर्ड है, जिसमें प्रोलिक्स, प्रोलिक्स का मतलब है, जिसमें प्रो से याद रखिए anट्पैण, यानि किसी व्यक्ति ने हमादा प्रोटीन खा लिया अए, तो आप देखिए नाइब का मतलब क्या है नाइब को आप एसोसीएट कर सकते है नाइब से जिसको नाइब से डर लगता है ग्रीन का मतलब क्या होता है जब आम कच्छा होता है तो फाक जा तो पीला हो जाता जो ग्रीन जो जीदा साथ है जो हम बोलेंगे गुलीवल क्रेड जी हैं हो सब्स्वास जैसे क्रेडेंशियल्स से मतलब होता है जिसको बनती है उसको बोलते लोकित का इस साह कर लिए i तो इस तरह से आप इन वर्ट्स को याद कर ली जारा हम से, नेक्स वर्ड देखिए, फैली सिटी, फैली सिटी, सिटी में कोई चीज फैली, सिटी में क्या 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 करके याद कर सकते हैं, तो felicity, happiness, contentment, elation, I was elated, he was elated, when he won the match, he was elated, मतलब बहुत जदा खुस हो गया, delight, किसी चीज को देखके आपके चेहरे पर अगर light आ जाती है, तो आप कैसे माने जाएंगे, खुस माने जाएंगे, delight, मतलब खुस, jubilant, जब आप खुस होते हैं, तो jubilee मनाते हैं, इस तरह से आप याद रह सकते हैं, jubilee, jubilee मतलब jubilation मतल Romans, इन में दोनों Janus, इनको से वियरेशन और Jzubilee से खुस है, और एंटोनेम का क्या मतलब है, असका इंटोनेम के होगे आप इसका होगे, इसका इंटोनेम क्या होंकर ऑगे सुमिक्राइब के पेर बना हो है, उसी तरीके से डिस्प्लेजर, डिप्रेशनर, साद्न what type of इनको यहाद रसकते हैं,uin comida कोई छीजositências मतलु होता probability होगा happiness ये नेक्स वर्ड देख्ते हैं एक्विट ये लीगल वर्ड है किसी ने आपको कुट कर दिया ये लीगल वर्डberry जब गॉर्मेंट किसी क्रिमनल को बेद को छोड़ ए तो तो इसको वोलते है एक्विट क्योंकि गॉर्मेंट ने उसको इसको quit कर दिया चोड़ दिया उसको इस तरह से आप याद दा सकते हैं रिलीज, free और इसमें एक word और है exonerate exonerate में देखिए x यह word है x का मतलब क्या है exit exit का मतलब क्या है बहाल निकलना इस तरह से आप याद दा सकते हैं उसको exonerate का मतलब होगा और इंटोनेम जिसके उपर आरोप लगा होगा वो क्या होगा? convict या culprit जिसके उपर आरोप लगा हुआ है next word देखिए callous, callous को आप जोड सकते हैं कोई feeling नहीं है उसके अंदर, indifferent है और अन्टोनेम क्या होगा इसका? sensitive तो callous का मतलब है cactus, cactus कैसा होता है? insensitive इस तरह से association बना के आप इसकी याद कर सकते हैं next word देखिए bettern, bettern means experience, इसको बहुत ज़दा एक्सपरियंस है किसी इच का जो पराणा अन्भवी है उसका बोलेंगे bettern, bettern मतलब जिसने अपने बैट से बहुत ज़दा रन बनाय हुए है जिसने अपने बैट से बहुत ज़दा बनाय हुए है वह कैसा होगा बहुत ज़दा एक्सपरियंस होगा तो इसलिए bettern का मतलब क्या होगा? experience, और इसका expert, old hand, weathered, इसने बहुत सारे सीजन देखिए हुए है इसने बहुत सारे सीजन देखिए हुए है और जब सीजन देखिए हुए है तो इसकिल्ड है और इसकिल्ड है तो professional है, pro मतलब professional, experienced, ठीक है इस तरह से इन वर्ट को याद कर सकते है, bettern बहुत इंपरेंट वर्ड है और इंटरिम होगा novice, नया खिलाड़ी है इसलिए उसको बोलेंगे novice, next देखिए flunk, बहुत common word है, flunk, flunk का मतलब क्या होता है, fail, bomb हो गया वो, बतलब fail हो गया, be unsuccessful, not past, इसको याद कैसे रखेंगे आप इसको याद करने का सबची अचा तरीका है, flunk, जिसके अंक नहीं आ है, वो हो गया, flunk, यानी fail हो गया वो, तो उसको हम बोलेंगे fail, एंटरिम क्या हो गया, pass या successful, बहुत simple है, next word देखिए detrimental, detrimental का मतलब है, जो चीज आपको mental बना देवो होगी detrimental, तो कौन सी आपको mental बनाएगी, जो चीज mental बनाएगी वो कैसी होगी, harmful होगी, harmful होगी, तो detrimental का म unfavorable, ठीक है, damaging, जो आपको डेमेज कर दे, वो डेमेज होगा, और एंटरिम क्या होगा इसका, एंटरिम होगा आपका इसका, beneficial, तो इस तरह से detrimental का मतलब है, जो चीज आपको mental कर दे, mental वो होगी, जो harmful होगी, तो detrimental का मतलब होगी, harmful, next word देखिए सेगेसियस, जो साग सबजी जो साग सबजी खाता है, जो साग सबजी खाता है, जो अच्छी डाइट लेता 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 टमाग बहुत तेज चलता है, knife की तरह चलता है इसके तमाग, scholarly discerning, discerning का मतलब है जो छुपी बात को समझ जाता है, intelligent बंदा है, discerning, ар年的5 एक नंटेनिम舉ए फूलेस स्टपिपित और एक वर्ड एक वर dem यह सायरे वर्डोड टे 4 पिस तरह से आपकी सकते हैं स् Прिंग सारी जीमी सीमली का मतलब यह जो एप्रोप्रेय्ट है. सीमली का मतलब एप्रोप्रियट है, सीमली का मतलब एप्रोप्रेयट, सूटेबल, Fitting और इसके लिएएött फीडेर, वश्रियक्ट में होता है, whalezenary, sudah, प्रॉक्रेयट, इ linerum क्या होगा इसका ? इनेप्रोप्रियेर, को फेबरेबिल या अपरोप्यट इस की वड़ होता है कंट्यूसिव कंट्यूसिव बहुता है वह नॉर्मली वैदर के लिए होता है उसको भी आप बद कर लीते नहीं मैंने बता दिया यहां पर आपको कंट्यूसि आंध देखिये जा EMPの kl game रें पून जिसका ज से breadth करना सेटायर मतलब ब्यंग करना पैरोडी मतलब हसी उडाना ठीक है और जिसके हसी उडाएंगे उसको आप प्रेस करेंगे या एड्माइर करेंगे तो इस तरह से आप इंडवर्ट को अच्छी दर से याद कर सकते हैं डिटेस्ट जो आपका बहरबार टेस्ट ले रहा है उस एवो मिनेट एवो मिनेट ये अभोर से बनाया है एवो मिनेट अभोर का मतलब ही होता है हेट करना तो अभोर या एवो मिनेट का मतलब हो जाएगा हेट करना और एंटो निम क्या होगा इसका लब डिटेस्ट नहीं करना नेक्स्ट बड़ देखिए एमी लियो रेट का मतल मिल्यूर और आपके नापके में लाइन। और अघमिलियूरइट कौन होता है किसी ओफिस का बॉस जी ओए पर्वा। तो अघर आगे तो आपके काम करने का रेट गड़ जाएगा मनला आपके 리коль जाएगा यह होगा इसका end to name, इस तरह से in words को judicious, judicious को आप जोड सकते हैं सीधा judge से, judge कैसा होता है judge कैसा decision लेगा, careful लेगा sensible decision लेगा is भिकार decision लेगा judge का मतलब होगा judicious ठीक है, so judicious मतलब जो sensible decision लेता है sensible, careful cautious, thoughtful to judicious को सीधा जोड दीजिया जज से, जजज अव्यक्ति, जुडिसियस, बुद्धिमान, सेंसिबिल, केरफुल, और एंटरिम क्या होगा, इसका, इंसेंसिबिल होगा, नेक्स बट 웃की, फिकल, फिकल, पिकल जो फिसल जाता ए, जो फिसल जाता है, जो अनस्ठेवल हम नहीं है, कभी कुछ बोलता था, जो उसको बोलने से, ऐसको बोलेंगे, फिकल, फिकल का मनला अनस्टेवल, केपरीसीद, केपरीस्यस, केपरीज कमतल से मिल्द Hi Canadian सनक, सनकी है छो कभी कुछ बोलता है कभी कुछ बोलता है उसको एंछा इसका कहा है. कि पिखल Const Twin को आप याद रखींए, जो फिसल जाता है मतलब Ch également is Stabil to Strength नहीं पहुता है कि अधिकरा नहीं का को ख़्याइक यह से अधिया क्वारण बोला सा करना पड़ाइग आपको लिए इसके लिए एक बादा आदख प्रविए ओनकल प्रेजल घ्टर इस अधिकरपली तो फ़्याइल का मतलब होता है लिए बेकब ब्रेक बिटल बिटल का मतल कि एक इंटिर मांका सेब मसं कर सेब मतलब है और अंतरेम कैं फर्टकार बाते हैं यह अंडरेटिस बाले में पर आक बोस्ता पिपारे प्रभी पिछ मतलब में फर्ट को मिइच वो आती है, फस्टेशन होती है, उसको बोलते हैं, तो सेग्रिन का होगा, सौरो, एनोएंस, एक वर्ड याद करना पड़ेगा, थोड़ा सा, मौटिफिकेशन, मौटिफिकेशन का मतलब भी, सेग्रिणी, sadness है, वैक्सेशन, मतलब तनाव, चिंता, डिसपोइंट्मेंट और डिसमे, इन वर्ड को आप, इस तरह से याद कर सकते हैं, एक वर्ड यह होगा, इसका एन्टोनेम होगा, ट्रायम्फ, प्लैजर और हैपिनेस, तो यह उसके होगे, एन्टोनेम, नेक्स वर्ड आप शॉट्ट इसको आप दर्सकते इंपलीकेशन क्या पढ़ नाम हुए इसके को रोलरी ये इसके मिलते जोते वर्ड है अन्टोनेम क्या होगा इसका कॉज और ओर इसन तो रेमिफिकेशन का मतलब रेजल्ट रेजल्ट का मतलब है कॉंसी को जोकोज को आप सीज़ा एक सीज़ा एनका मतलब रहता है तो जो करका को शल्टा होगा सीज़ाइस ठीडेट नेक्स वडदेखि के immigrant इंमीगरेंट में आही लगा हुआ है जी आही थारूँ मतलब क्या हुआ है मतलब जयो इन हो रहा है जो बहार से अन्दर भार पार एक सब को cherry Step---- जो को आह वह जा रहा है. ठीक है, तो emigrant हो जायेगा. जो इंडिया से उएस जायेगा, उसको हम बोलेंगे. emigrant, one who goes out. तो इसके लिए कुछ वर्ड हो रहा है, expatriate, जो exit कर रहा है, देखे, expatriate मतलब जो exit कर रहा है, deportee, इसको भी यह यह बहत important word है, और extra diet, sorry, एक्स्टाइट अभी विजय माल्या के लिए यूज हो रहा है यह वर्ड सेंड बैक मतलब बापिस भेजना या ट्रांसफर करना या हैंड़ोवर करना एक्स्टाइट एक्स्टाइट या आप इंडिया से अमिर्का जाएंगे तो आप ठक जाएंगे और आपको करन या अनि पुलिसटोफें गाली होती है उसमें लेके उसको जाया जाता ह県ती इससे आप यादे सकते हैं कार सी रट इट है बंदी को कार में ले जा रहा है, in carc rated मतलब उसको बंदी बनाया जा रहा है, locked up, simple सह वाड़ है, enslave मतलब, slave का मतलब होता है, गुलाम, enslaved हो गया, cage मतलब पिजरा होता है, पिजरे में बंद कर दिया उसको, तो वो prisoner हो गया, detained, detained का मतलब होता है हिरासत में लेना, detained को आप chain से याद दसकते हैं, जब आप हिरासत में लेते हैं किसी को तो उसको हतकरी बिना देते हैं, detained मतलब chain, chain मतलब हतकरी, तो detained मतलब उसको हिरासत में ले लिया, under lock and key, lock लगाके policeman key अपने पास रख लेता है, तो उसको बोलते हैं, under lock and key, और antonym हो जाएगा इसका, free, तो इस तरह से आप इन वर्ट को, feeble, feeble मतलब जिसमें बल नहीं हो होगा, feeble, feeble, जिसमें बल नहीं हो delicate, जो delicate है, ना जोक है, उसको हम बोलेंगे, feeble, अन्टोनेम क्या होगा इसका, strong, तो अब यहां पर मैं आपका एक revision test लूँगा, मुझे उम्मीद है कि आप बताते जाएंगे इन सारे वर्ट को मैं पूछूँगा आप से, और इन सारे वर्ट को आप बताते जाएंगे, दे डिएंगे सेजिए सेकंड वर्ट, एक्रोफोबिया, अक्रोफोबिया के बताया था है मैंने क्रो मतलब कवा कहां पर बैटा है हाइट पह है इसलिए अक्रोफोबिया मतलब fear of height, फ्लंक जिसके अंक नहीं आए वो क्या होगा, तो फ्लंक मतलब फैल, यूबी कोटस, यूब जब रिवको मैं हमने बता ही तो साइनोफीबिया क्या हूँ यह वे रफ ज यह रॉटयूर का वा? बमक इल्हेयर old LEs क्या होता है? डॉर्पल रॉा क्या हुआ उत तो इस अशी यह नगू Yर K क्षिऑ निल गया तो आपकी सिवहेसेट आपकी आइडिल सिवयेशन होगी एक ठीक है तो युटोपीय का मतलब होता है राम राज यह आइडियल सिच्फिवेशन इमिगरेंट जो बाहर से अंदर आता है इमिगरेंट जिसने कैप लगाई हुए रेस पहनी हुई है वो कैसा ह वो जैली होगा वो, जो कोज, जो जोकर जैसा है, फणी है, हुमरिस है, जो जुडी कहसा होता है, нож काता है, सेंसिबल, כे रफुल, तो जुडीस का क्या मतल 74 होगा है, जूत trilogy अपको बार बार आपको परिसान कर रहा है, अवह को मित्या को नफरत होगी, तो पीर मनलब है, मतल जो चीज आपको mental कर देती है वह चीज कैसी होगी? beneficial or harmful? harmful, क्या हुआ? harmful, callous, cactus, insensitive, bad run, experienced, तो इस तरह से आपको याद हो गए तो इस तरह से आपको यह पसंद आया है तो जरूर लाइक करिए जरूर कमेंट करके मुझे बताईए और जरूर इसको इस चैनल को जरूर सब्सक्र सब्सक्राइब करिए and I wish you all the best for your bright future. Thank you.